दोस्तों, आज हम अपने चैनल के द्वारा आज की वीडियो में pati patni ka jhagada dur karne ke upay बता रहे हैं। अक्सर बहुत से परिवारों में ये स्थिति होती है कि पति पत्नी में छोटी-छोटी बातों पर बेवजह झगड़ा होता है। कई बार ऐसा भी होता है कि पति अगर गलत रास्ते पर चल रहा है या पत्नी गलत रास्ते पर चल रही है तब भी झगड़ा होता है। इस झगड़े को दूर अवश्य करना चाहिए। अगर पति गलत रास्ते पे चल रहा है तो उसे सही रास्ते पर लाने का क्या उपाय होता है? अगर पति किसी परिस्थिति के चक्कर में फंस चुका है तो उससे भी कैसे दूर किया जाए, ये सभी उपाय बता रहे हैं। इन सभी उपायों को जानने से पहले जो भी माता बहन भाई दोस्त हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में घंटी का बटन दबाएं, जिससे हमारी सभी वीडियो आप तक पहुंच सकें। दोस्तों, माता बहनों को विशेष करके कुछ उपायों को ध्यान में रखना चाहिए। सबसे पहला उपाय यह है कि अपने मांग में भरने वाला जो सिंदूर होता है, उस सिंदूर का विशेष महत्व रहता है। अगर उस सिंदूर को जो है रात को सोते समय जिधर पति के पैर होते हैं उधर की साइड में थोड़ा सा गिरा दिया जाए, इस हिसाब से जरा सा गिराए कि पति को पता ना चले। अथवा आप एक पुड़िया में बंद करके भी पैरों की तरफ रख सकते हैं, कपड़े से रख करके चादर के नीचे रख दें और सुबह पति के जागने से पहले स्नान करके उस पुड़िया को लेके उसमें जरा सा सिंदूर पति के चरणों में गिरा दें और माता गौरी का ध्यान करते हुए मांग में भर लें। ये आपको जो है सोमवार अथवा शुक्रवार को तीन बार करना है। साथ में दूसरा उपाय, रात को सोने से पहले अपने कमरे में जो है कपूर जरूर जलाया करें। चालीस दिन लगातार तो कपूर जरूर जलाएं, रोज एक टिक्की जलाएं और उसका जो है धुआं पूरे कमरे में घूमेगा तो नकारात्मक ऊर्जा समाप्त होगी और सकारात्मक ऊर्जा जागेगी, जिससे पति पत्नी का जो मन मुटाव की स्थिति है वो दूर होगी। इसके बाद तीसरा उपाय, गुरुवार के दिन तीन सौ ग्राम बेसन के आपको जो है गीला करके उसके दो लड्डू से पेड़े से बना लेने हैं। उनमें तीन सौ ग्राम चने की दाल और तीन केले इन्हें लेकर के आप जो है गौशाला जाएं और गौशाला जाकर के जो बछड़े वाली गाय होती है, अगर आपको कहीं और भी मिल जाती है तो वहाँ भी खिला सकते हैं। उस गाय को खिला कर के पति की प्रेम के लिए प्रार्थना करें कि हमारा पति अगर गलत रास्ते चल रहा हो, पर स्त्री के चक्कर में हो अथवा शराब जुआ सट्टा आज की आदत हो, तो उसे छोड़ कर के परिवार की तरफ ध्यान दे और हमसे प्रेम करें। इस उपाय को जो है सात गुरुवार करना है। इस उपाय को करने से भी आपका आपसी कलह मिटेगा और पति सही रास्ते पाएगा। एक आखिरी पांचवा उपाय, पांचवा उपाय यह है कि अमावस्या के दिन पीपल के पेड़ के नीचे जाएं और वहां जाकर के पीपल के पेड़ पर दो पत्ते जो पीले हो गए हों, गिरे हुए पत्ते नहीं लेने, जो पीपल के पेड़ पर लगे हुए दो पत्ते जिनमें पीलापन हो, उन पत्तों को लें। एक पत्ते पर काजल से पति का नाम लिखें और पीपल के नीचे किसी भारी वस्तु से दबा के रख दें। दूसरा पत्ता घर ला करके सिंदूर से पति का नाम लिख करके किसी भी कोने में अथवा घर की छत पर पत्थर ईंट से दबा के रख दें। ये आपको लगातार फिर सोलह दिन जाना है, सोलह दिन यही क्रिया करनी है। जो घर के अंदर फिर सत्रहवें दिन आपको क्या करना है, जो सोलह पत्ते इकट्ठे हो गए हैं उनको ले जा कर के पानी में प्रवाहित कर दें। माता बहनों, अगर आप इन उपायों को करेंगी तो अवश्य आपको लाभ प्राप्त होगा। इन उपायों को जो है पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ में करें, आपका गृहस्थ जीवन एवं सुखमय हो जाएगा। आप इस उपाय को करें, लाभ प्राप्त करें। आपको आगे की और वीडियो मिलते हैं। आप सभी को जय श्री कृष्ण।